देखिए यह है कनेर का पुधा और कितना अच्छा हो रहा है हरा भरा और इसा इतना बढ़िए पेड़ हो रहा इसको कैसे हरा भरा बनाय है और क्या क्या किया है इस तरह के फूल की बहुत ही कलिया pełल हर उस पर देखे टहनी पर आप देख रहे हैं फूल और कली आजाएं तो यह क्या किया है इसके लिए आप देख सकेंगे कि हमने इसको करने के लिए क्या क्या किया है तो इसके लिए देखे इसको कैसे लगाएं ऐसा हरा भरा कैसे करें इस पेड़ को तो इसको लगाने के इसे हम 50% इसमें मिटी लें गार्डन की 20% गोबर की खाथ 20% इसमें मोटी बालु वाली रेथ और 10% आप नीम की खली मिलाकर इस पेड़ को लगा सकते हैं गमला कैसा चाहिए तो गमला इसके लिए जो है आप 12 इंची का ले सकते हैं और 12 इंची से बड़ा ही गमला लें क्यों आएंस बस roofs और ज्रोध भी अच्छी करेगा तो यह इसको पानी कैसा दें तो पानी इसको यह नहीं है कि असका पानी जड़ में भरा नहीं रहना चाहिए पानी इसको तब दें 20 इंच मिटी उपर से सूख जाए तब पानी एख से जिदा भी ज़रूरत नहीं नहीं है इसक इसको आप अपने गाडन में लगा सकते हैं इसको पार्क में लगा सकते हैं इसको कहीं पेर भी लगा सकते हैं इस पेर भी लगा सकते हैं लेकिन इसको धूप की कम से कम 5-6 घंटे की धूप जरूर मिलनी चाहिए इस पेर को यदि ऐसी धूप नहीं मिलेगी तो देखे फूल नहीं खिलेंगे क्योंकि फूल वाले या फल वाले पोधों के लिए 5-6 घंटे की धूप बहुत ही कंपल सरी होती है जिससे की वह अपना भूजन बनाते हैं और फूल फल आते हैं रही इसको जब जादे फूल वाला बारह मासी पो फल या फूल देता तो उसके लिए हमें उस जिससे की अच्छी तरह से ये आए फूल आते रहें रही इसकी ग्रो कैसे होता तो देखे ये ग्रो कैसे होता तो आप इसकी देखे इतनी छोटी सी कटिंग काट के मिटी में लगा दीजे बस उसी से यह पोधा आपका ग्रो हो जाएगा बाकी इसमें कोई देख भाल की जर नहीं है आप घर का ही इस्तमाल करना चाहते हैं तो सैंपू जिसका पाउच होता एक रुपे वाला उसका आधा पाउच दो लीटर में पानी में मिलाकर छड़काओ कर दें तब भी मर जाएगा इसका हर कीड़ा मर जाएगा कोई फंगस आदी नहीं आएगी रही इसकी कि मिले थोते का थोड़ा सा घोल करके और इसकी जड़ में पानी डाल दे तब भी कोई फंगस वगएरा नहीं आएगी इसकी खास केयर की जरूरत नहीं होती इसको अपनी जादे बड़ा हो जाए जब फूल सूख जाए तो कटिंग करके और इसको मैंटेनेंस करा जा सकता इस आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट भी करें धन्यवाद